हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम probability के कॉन्सेप्ट के बेसिस पर एक बहुत ही बढ़िया एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, मैं चाहता हूं कि आप मुझे बताओ कि ये जो मेरे पास dice है, लूडो की गेम में अगर मुझे सिक्स चाहिए तो सिक्स आने की, और जब मैं इस dice को रोल करूंगा तब सिक्स आने की probability क्या होगी। दोस्तों बहुत ही आसान चीज है कैलकुलेट करना। देखिए ये जो एक dice होता है, dice के टोटल सिक्स फेसेस होते हैं। वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है या सिक्स आ सकता है। क्या इसके अलावा और कोई रिजल्ट हो सकता है? नहीं। तो मतलब कि एक dice के ये टोटल सिक्स पॉसिबल आउटकम्स है। अब यहां पे मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए सिक्स। तो इसकी probability हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए क्या मैं ये कह सकता हूं कि सिक्स नहीं आएगा? नहीं, आ भी सकता है, मतलब कि इम्पॉसिबल तो नहीं है। क्या मैं ये कहूंगा कि सिक्स ही आएगा? नहीं, क्या पता कोई और नंबर आ जाए। तो यानी कि हमारा ये जो सिक्स आने का इवेंट है ये ना ही इम्पॉसिबल है ना ही सर्टेन है। इसकी probability जीरो और वन इसके बीच में लाई करती है। सिक्स आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता। हमें अब ये कैलकुलेट करना है कि जीरो और वन के बीच में वो वैल्यू कहां पर लाई करती है। देखिए दोस्तों बहुत ही आसान है कैलकुलेट करना। हमें कैलकुलेट करना है कि क्या probability है कि मेरा रिजल्ट सिक्स आएगा। तो देखिए हम न्यूमरेटर में सबसे ऊपर प्लेस करते हैं फेवरेबल आउटकम्स को। मुझे क्या चाहिए? सिक्स चाहिए। यहां पे सिक्स कितनी बारी प्रेजेंट है? सिर्फ एक बारी। हमें यहां पर एक बारी सिक्स दिया गया है, तो मतलब कि हम ऊपर लिखेंगे वन डिवाइडेड बाय हमारा पॉसिबल आउटकम्स। टोटल कितनी चीजें आ सकती हैं? One two three four five six, total छह चीजें आ सकती हैं। तो मैं इसको सिक्स से डिवाइड कर दूंगा और आंसर आ गया। बस इतनी आसान चीज है, मुझे अपना आंसर मिल चुका है कि सिक्स आने की probability है वन डिवाइडेड बाय सिक्स, यानी कि रफली यहां पर वन डिवाइडेड बाय सिक्स जो कि होता है दोस्तों ऑलमोस्ट 16.67%। तो देखिए स्टूडेंट्स कितनी इजीली मैंने probability के फॉर्मूला से अपनी फाइनल जो मेरी सिक्स आने की probability है वो कैलकुलेट कर ली है, जो कि है 16.67%। अब स्टूडेंट्स थोड़ा सा इसी एक्सपेरिमेंट में एक वेरिएशन करते हैं। लेट्स से कि अब मैं चाहता हूं कि लूडो की गेम में मेरा कोई इवन नंबर आए, या तो टू या फोर या फिर सिक्स, इनमें से कोई एक नंबर आए। तो देखिए अब क्या probability होगी कि जो मैं नंबर चाहता हूं वो आएगा। देखिए कैलकुलेट कर लेते हैं। यहां पे मैं कह रहा हूं कि क्या probability है कि एक इवन नंबर आएगा। तो देखिए is equal to favourable outcomes. Favourable outcome कितने हो सकते हैं? यहां पे टू आएगा तो मैं सेटिस्फाइड हूं, फोर आएगा तो भी सेटिस्फाइड हूं, सिक्स आएगा तो भी मैं सेटिस्फाइड हूं। हमारे यहाँ पे इवन नंबर्स टोटल थ्री प्रेजेंट है, तो मतलब कि फेवरेबल आउटकम यहाँ पे टोटल थ्री है divided by possible outcomes. Total यहाँ पे कितने आउटकम्स पॉसिबल हैं? One two three four five six divided by six. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करोगे बन जाएगा वन बाई टू, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव, जो कि यहां पर बिल्कुल वन बाई टू लाई करेगा। मतलब कि मैं कह सकता हूं कि सिक्स आने की probability है वन बाई सिक्स, पर किसी भी एक इवन नंबर के आने की probability है वन बाई टू।
तो देखिए स्टूडेंट्स, हमने कितनी इजीली अपने probability के फॉर्मूला को यूज करके कितनी डिफरेंट सिचुएशंस में इस चांस को कैलकुलेट कर लिया है। आई होप कि अब आपको इस फॉर्मूला को किस तरीके से यूज किया जाता है उसमें कोई भी डाउट नहीं है। तो चलिए दोस्तों, अब हम probability के कॉन्सेप्ट को बहुत ही बढ़िया तरीके से समझ चुके हैं। अब टाइम आ चुका है कि हम इसी फॉर्मूला के बेसिस पर बहुत सारे क्वेश्चंस, अलग-अलग एग्जांपल्स को सॉल्व करें। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, जिसमें हम एग्जांपल नंबर 1 को सॉल्व करेंगे। See you in the next lecture.
I am sure students आपको ये लेक्चर काफी पसंद आया होगा और ऐसे ही मजेदार तरीके से अपने हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए PuStack app को, जहां पर आपके पास और भी बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, जैसे कि back exercise solutions, tip videos, sample papers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.